हेलो गाइज दिशी विशाल चर्मा वेलकम टू दुद अकटलेस्ट क्यास आप सो भी लोग आपका रिविजन भी बहुत तत्य से चल रहा होगा जैसा कि मैं हर क्लास में कहता हूं कि रिविजन करना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप रिविजन नहीं करेंगे तो आप जो भ अगरे स्क छाहा है ना इसाम तो कम्लान मोडिफिकेशन इन दागैस क्ल्ट नेक्सट पॉइंट च टाल लिए और वसटा नेक्स पुइंट है क्या क्या मोडिफिकेशन हो सकता है तो बेंजन साइकल में आपके Regeneration हो सकता है Reheating हो सकती है और Intercooling हो सकती है और हमारा जो Mean Focused होगा इस Lecture में वो इनी तीनों Modification पर होगा तो जो सबसे पहला Modification अभी हम deal करने वाले हैं वो होगा आपका Regeneration in Brayton cycle तो जो पहला Modification है that is the Regeneration in Brayton cycle तो ये वाला जो Regeneration है, Reheating है और जो आपका intercooling है these same modification will be used in your rank kind cycle ध्यान रखिएगा यहां पर जब आप इन concepts को पढ़ रहे होंगे तो वो concepts आपके आगे आने वाले chapter में भी use में आने वाले it is also very useful तो modification होने से आपकी efficiency पर क्या effect आता है cycle की आपके network पर क्या effect आता है आपके heat supplied पर क्या effect आता है heat rejection पर क्या effect आता है mean temperature of heat addition पर क्या effect आता है mean temperature of heat rejection पर क्या effect आता है उनके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते है regeneration in baton cycle की तो सबसे पहले मैं आपको इसके system का diagram बताता हूँ फिर आपको पता चलेगा कि इसका use कहां किया जाता है और क्यों किया जाता है तो अगर हम बात करते हैं हमारी basic cycle की तो basic cycle में जो सबसे पहले component होता है वो component होता है आपका compressor क्या component होता है compressor component होता है compressor में आपका working fluid enter करता है और बाहर निकलता है और उसके बाद क्या होता है जल्दी से बताएंगे basic cycle में उसके बाद आपका combustion chamber या फिर heat exchanger होता है लेकिन अगर हम यहां पर modification करेंगे तो during the modification अगर हम regeneration का use करेंगे regenerator का use करेंगे that it is a type of the heat exchanger तो उस condition में जब आपका compressor से working fluid बाहर निकलेगा तो combustion chamber में ना जाते हुए सबसे पहले enter करेगा आपके regenerator में किसमें एंटर करेगा regenerator में enter करेगा तो यह ध्यान रखिएगा compressor के बाद आएगा regenerator तो regenerator आने के बाद क्या होगा regenerator आने के बाद यहां पर होगा आपके combustion chamber so what is this this is the combustion chamber तो पहले हम enter करवाएंगे regenerator में उसके बाद हम enter करवाएंगे हमारे combustion chamber में combustion chamber की जगें आपका heat exchanger भी हो सकता है कोई problem वाली बात नहीं है यहां से working fluid अंदर enter करके आपके एक heat exchanger से होता वा जिसका नाम regenerator है हो यहां से फिर आपके combustion chamber में enter करेगा कुछ इस तरीके से so this is the combustion chamber combustion chamber से निकलने के बाद आपका working fluid कहां enter करता है sir combustion chamber से निकलने के बाद हमारा working fluid enter करता है हमारे turbine में जहां पर उसका isentropic expansion होता है अगर आपके turbine की isentropic efficiency क्या हो hundred percent हो तो अगर hundred percent efficiency होगी तो जो expansion होगा वो क्या होगा आपका isentropic expansion होगा तो इस योगर ट्रबाइन यह क्या है आपका ट्रबाइन है अभी मैंने numbering नहीं किये के वहले आप इसको ध्यान से देखिए कि इसमें हो क्या रहा है त्रबाइन से निकलने के बाद रबाइन से जो आपका exhaust product निकल रहा है जो exit हो रहा है जो आपका वर्किंग बाहर निकल रहा है मैंने आपको बताया था कि उसका temperature बहुत ज़्यादा होता है और इतना ज़्यादा temperature हम environment में नहीं डाल सकते because it is a whose loss उस high temperature वारे working fluid का हम use करेंगे in regeneration process तो यहां से जब आपका working fluid बाहर निकलेगा उसको हम भेजेंगे regenerator में किसमें भेजेंगे री generator में भेजेंगे तो ट्रबाइन से होता हुआ वो जाएगा उसका temperature पहले ही अगर हम थोड़ा ज़्यादा increase कर देंगे with the help of the regeneration process तो combustion chamber में जो हम heat supply करने वाले थे उसके जो quantity होगी वो क्या हो जाएगी decrease तो यहां से यह ऐसे होते वे बाहर निकलेगा तो यहोब आपको इसका operation पता चल गया होगा इसमें क्या होगा इसमें आपकी जो heat होगी आपके hot working fluid से cold working fluid की और आएगी so this is the qs1 यह क्या है आपका qs1 है तो अगर आप इसको लिखना चाहों तो qs2 भी लिख लो कोई problem नहीं क्योंकि qs1 हम हमारे अब बात आती है numbers की यह numbers क्या क्या है देखिए so this is the first point enter होने पर this is the second point this in between of reasonator and the combustion chamber is the two dash और यहां पर जब यह निकलेगा so this is the three यहां पर जब यह enter होगा this is the three यहां से जब यह बाहर निकलेगा this is the four यहां से जब यह एंटर होने वाला होगा this is the four because four will remain same और यहां से जब यह बाहर निकलेगा this will be the four dash यह क्या होगा आपका four dash होगा और यहां पर क्या interaction हो रहा है क्या energy का interaction हो रहा in terms of the work and the heat so let's see compression में आप क्या करते हो compression में आप work input provide करते हो so this is the w input clear है जहां आपने heat supply कर दी है और यहां पर भी आपकी heat supplied होगी with the help of the combustion of the fuel that is the q.s1 यह क्या होजाएगा q.s1 ट्रबाइन में हमें मिलने वाला है work output so this is the w not यह क्या हो जाएगा आपका w not हो जाएगा अब देखिए क्या है रीजनरेटर और combustion chamber region और combustion chamber दोनों ही एक तरीके के क्या है heat exchanger है दोनों ही एक तरीके के क्या है heat exchanger है और heat exchanger का मैंने एक important point आपको बताए था कि heat exchanger में जो भी heat exchange होता है between the two working fluid it will be at the constant pressure यह कहां होता है constant pressure पर होता है यह कहां होता है constant pressure पर होता है ठीक है अब बात करेंगे specifically हमारे रीजनरेटर की क्योंकि बाकि सभी components के बारे में हम डील कर चुके हैं तो होता है उसमें क्या होगा उसमें आप यूज में लोग हैं जिसे हम कहते हैं फेक्टिमनेज़ायायाया ही एक्क्चेंजर और जल्दी से बताइए heat exchanger की effectiveness क्या होती है what is the effectiveness of the heat exchanger now come to the point that कि यहां पर आपका heat exchanger है that is the regenerator और यहां पर आपका working fluid है so this is the working fluid this is also the working fluid देखें यहां पर यहां से working fluid enter होता है exit होता है enter होता है exit होता है ठीक है यहां पर working fluid होता है that is the temperature at t2 so this is the temperature t2 dash this is the temperature t4 and this is the temperature t4 dash so what is the effectiveness of the heat exchanger it is the ratio of the actual temperature rise it is the ratio of the actual temperature rise of working fluid divided by maximum temperature difference divided by maximum temperature difference इन दोनों का जो ratio होता है वो क्या होता है वो होता है आपका effectiveness तो actual temperature rise कितना हो रहा है T2 से T2 dash पहुंच गया है due to the heat exchange between these two working fluid तो यहां पर T2 का temperature increase होगे T2 dash तक पहुंच गया है so this is the actual temperature rise which is equals to T2 dash minus T2 divided maximum temperature difference तो maximum temperature difference यहां देखो यहां पर सबसे कम temperature है यह और यहां पर लेको टर्बाइन से निकल रहा है तो सबसे ज़्यादा टेमपरेचर है यहां across the heat exchanger across the heat exchanger जो minimum temperature है वो है आपका T2 so this is the minimum temperature और जो maximum temperature है वो है आपका T4 so this is the maximum temperature so what will be the maximum temperature difference so this इस फॉर्मले को रटने की कोशिश मत करना बिलकुल बेसिक कंसेप्ट लगाना तब आपको यह जो फॉर्मला है वो याद हो जाएगा इफेक्टिवनेस क्या शो करता है वट दूमें बद एफेक्टिवनेस हमने एफिशेंसी को क्यों नहीं लिया हमें सहां हीट एक्षेंजर से परफॉर्म की जा रही है और जो यहां पर जो हमें हीट एक्षेंजर यूज में ले रहे हैं उसके जो एफेक्टिवनेस होगी जनरली इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है 0.7208 और जो आइडियल कंडिशन होगा इन आइडियल कंडिशन यह तो एक्चुल कंडिशन के मतलब देखो मतलब यह होगा कि इसने जितना हीट इसको दिया होगा सारा का सारा हीट इसने ले लिया होगा मतलब इसने जितना हीट इसको दिया होगा सारा का सारा हीट इसने ले लिया होगा एटमोस्पेर में कोई भी लॉस नहीं होगा फ्रिक्शन के कारण कोई भी लॉस नहीं होगा in the ideal situation और ideal situation तो कभी होती ही नहीं है अगर question में ideal situation दी हो तो उसका मतलब यह होगा कि जो यह वाला जो fluid है इसका जो temperature जितना बढ़ रहा है उतना ही temperature इस fluid का घटेगा मतलब यहां से जितनी heat घूम के यहां आ रही है सारी की सारी heat को यह वाला जो working fluid है गेन कर लेगा मतलब जितनी heat reject होगी उतना ही heat क्या होगा gain heat reject कहां हो रही है यहां हो रही है तो यहां हो रही है heat का rejection यहां क्या हो रहा है heat का rejection और heat का gain कहा हो रहा है यहां क्या हो रहा है heat का गेन तो ध्यान रखेगा ideal condition में अगर effectiveness की जो value है अगर वो 1 है तो in that case जो heat rejection होगा वो किसके equal होगा heat gain के equal होगा तो यहां तक कोई problem नहीं से कोई problem नहीं है काफी easy है ठीक है अब हम बात करते हैं इसके ts diagram की तो ts diagram जब आप इसको देखोगे तब आपको सारी चीजे समझ में आने लग जाएगी ठीक है तो performance क्या होता है performance होती है effectiveness performance क्या होती है effectiveness की कितना effectively perform कर रहा है अगर मैं आप से पुछ हूँ आपके performance क्या है तो आप मुझे बताएंगे कि मेरी इतनी sitting capacity है मतलब मैं इतने घंटे तक बैठके continuously पढ़ सकता हूं से में अगर हम बात करते हैं heat exchanger की तो कितना effectively perform कर सकता है उसे हम कहते है effectiveness उसे हम क्या कहते है effectiveness कहते है now come to the TS diagram TS diagram बनाने के लिए सबसे पहले graph plot कीजिए so this is the T axis and this is the S axis so this is the temperature and tropical this is the temperature and tropical और देखिए यहां पर होगा आपका सबसे पहले compression so this is the one and this one is the two यह क्या आपका वन है और यह क्या आपका टू यह हो रहा है आपका isentropic compression जिसमें हम work input कर रहे हैं आपके compressor को उसके बाद क्या होगा heat additionate the constant pressure because of that temperature will be increased from the two to two dash at the constant pressure तो यह constant pressure line है so this is the constant pressure line और यहां पर two से two dash तक in the regeneration process आपका क्या होगा temperature increase तो suppose यहां तक temperature increase हो रहा है तो यह two से two dash तक हम पहुंच गए so this is the two dash यह क्या है आपका two dash कोई problem यहां तक नहीं सर कोई problem वाली बात नहीं है देखिए अब आप देखिए उसके बाद क्या हो रहा है उसके बाद हो रहा है आपका two से लेके three तक combustion chamber में heat का addition at the constant pressure तो यह हो जाएगा two से three ठीक है two dash three okay so after that what will happen there will be an isentropic expansion यहां पर क्या हो रहा है आपके isentropic expansion हो रहा है यहां तक क्या प्रोब्लम नहीं सर कोई problem वाली बात नहीं उसके बाद क्या होगा देखिए उसके बाद यह आपने constant pressure line वापिस हमने यहां पर रो कर दिये उसके बाद क्या होगा देखो इसके बाद यहां पर यहां पर होगा heat का exchange देखो यहां so this will be the heat exchange this is the point four and this is the point four dash this is the point four and this is the point four dash clear है बिल्को से clear है कोई प्रोब्लम वाली बात नहीं है so this is the ts diagram this is the ts diagram in regeneration process actually आपको parallel रज़र आएगी लेकिन यह parallel है नहीं यह diverging nature की है ठीक है कैसी nature की है diverging nature की है अब देखिए हो क्या क्या रहे है आप पर one to two process में आप क्या कर रहे हो work input प्रोवाइट कर रहे हो क्या प्रोवाइट कर रहे हो क्या प्रोवाइट कर रहे हो वर्क इन्पूट अब मैं आप से question पोस्ता हूं कि आप जो actual heat addition कर रहे हो वो कहा हो रहा है सर जो actual heat का जो addition हो रहा है वो combustion chamber में हो रहा है लेकिन साथ ही साथ यहां पर additional heat exchange भी हो रहा है in the regeneration process और यह जो heat आ रही है आपकी यह turbine से जाने वाले working fluid की waste heat है जो कि आप fuel की help से add नहीं कर रहे हो तो यहां पर देखिए यह जो blue color वाला है जो ब्लू कलर वाला जो पार्ट है इसको मैं लिख सकता हूं saving in heat addition heat addition की जगे मैं लिखता हूं q.s तो q.s में यहां पर क्या हो रही है इसकी saving हो रही है उसके बाद जो actual heat addition process है जिसमें हम फ्यूल जला के heat दे रहे हैं वह है 223 वह क्या है 223 वाइडियर friends को students ऐसे होते हैं जो इसकी heat exchange भी actual heat addition में count कर लेते हैं तो जो actual heat addition होगा वो 2 से 3 होगा तो ध्यान रखिएगा so this is the heat addition at the process during the combustion chamber उसके बाद देखिए 324 में क्या हो रहा है 324 में आपका isentropic expansion हो रहा है और आपको मिल रहा है w not क्या मिल रहा है w not मिल रहा है और उसके बाद 4 से लेके 4 डैश में 4 से लेके 4 डैश में जो आपका working fluid है अपनी waste heat को अपनी waste heat को आपके combustion chamber में पहुंचने से पहले working fluid को supply कर देता है so this is the saving in heat rejection so this is the saving in heat rejection तो 4 से 4 डैश तक आपके heat rejection में saving हो रही है और 2 से लेके 2 डैश तक आपके heat supply में saving हो रही है मतलब हमें सिरफ इतनी heat supply करनी पड़ेगी यह पूरी heat यहां से लेके यहां तक supply करने की जुर्ड़त दुर्व दो धियान रहन रखेगा इतनी cooling supply हमें के वonaласт रुखिए हमें इतनी supply करनी है इतनी से लिंग्त करनी यहां गुझिए हमें इतनी reek्ट करनी थी देक्ट हमें इतनी reject नहीं करनी पड़ेगी हमें सिरफ इतनी ही reject करनी पड़ेगी और rejection में सेमीं कितना हो रहा है इतना हो रहा है तो actual heat rejection कहां होगा sir actual heat rejection will be takes place during the process four days to the one so this is the heat rejection यह क्या हो जाएगा आपका heat rejection हो जाएगा यहां तक कोई problem नहीं सर कोई problem वाली बात नहीं है अब मैं आपसे question पूस्ता हूँ कि क्या one से लेके two और three से लेके four तक में कोई change आ रहा है बिलकुल नहीं सर यहां पर बिलकुल भी change नहीं आ रहा है तो अगर यहां बिलकुल change नहीं आ structure and compression work input it will also remain same during the regeneration process because in the regeneration process seraph change का रहा है यहां पर और यहांपर हमें इतने heat supply करनी पद रही ती अब हम सिर्फ इतनी ही करेंगे हमें इतनी heat reject करनी पद रहे थी अब हम सिर्फ इतनी ही heat reject करेंगे तो यहां पर जो हम extra heat reject करेते यह पर दो यहां पर जोंगे that will be utilized इन the increasing of the temperature of the working fluid before entering into the combustion chamber now come to the effect of the regeneration process on the different parameters of the blatant cycle to sub se pahla parameter hamlete hai w dot c that is a compression work so the compression work before the regeneration will be remain same as the after regeneration so it will be constant again about cut the turbine work key so the turbine work will be also remain constant if these boot work will remain constant so the c point is the network done it will be also remain constant to network done for kobe farak nahi padne wala hai so there will be no effect on the network done now come to the c point d point sorry so d point is what that is the heat supply so heat supplied will be decreases job heat supplied कर रहे थे वो decrease हो जाएगी पहले इतनी कर रहे थे अब सिरफ इतनी ही करेंगे समझा रहा रहा ना पहले इतनी कर रहे थे अब सिरफ इतनी करेंगे तो यह चीज़ आप यहां पर clear होनी चाहिए now come to the e point that is the heat rejection so heat rejection भी पहले हम ज्यादा कर रहे थे अब हम कम करेंगे तो heat rejection is also decreases heat rejection भी क्या हो गया है decrease हो चुका है now come to the f point that is the mean temperature of the heat addition to mean temperature क्या होता है दो temperature का average जिनके बीच में heat added हो रही है पहले और थी यहां से यहां पहले का हो रही थे T2 से आपके T3 तो mean temperature यहां कहीं बीच में आएगा अब कहां हो रही है अब हो रही है आपके T2 डैश और T3 के बीच में तो mean temperature of heat addition यहां पर कहीं आएगा बिलकुल बीच में तो mean temperature of the heat addition also increases तो यह आपका क्या हो जाएगा increase हो जाएगा अगर हम बात करते हैं डी point की that is the mean temperature of the heat rejection पहले देखो rejection का temperature कहां था यह one और यह four ले लो so this is the four so this is the four this is the one इन दोनों का average यहां कहीं आएगा so this is the average of the four comma one ठीक है अब आरा है four dash तो यह four dash मानों यह अब this is the four dash और one or four dash average का आएगा यहां so this is the four dash comma one पहले mean temperature of heat rejection यहां था अब a mean temperature of heat rejection यहां पर है तो यह क्या हो रहा है decrease so it will be decreases mean मतलब average mean temperature of heat rejection will be decreases now come to the efficiency efficiency पर क्या effect आता है what is efficiency sir efficiency is equals to one minus mean temperature of the heat rejection divided by mean temperature of the heat addition clear if the mean temperature of the heat rejection will be decreases then this whole value negative value will be decreases same as if the mean temperature of the heat addition will be increases then this whole value negative value will be decreases if this whole negative value will be decreases then the efficiency of the cycle will be increases आपकी साइकल के efficiency क्या हो जाएगी increase हो जाएगी efficiency को और कैसे हम देख सकते हैं देखो हो वाट इसने इता इता इस इक्वाल स्टो नेत वर्क दन इता इस इक्वाल स्टो नेत वर्क दन डिएट वाइट वाइट सप्लाइट किसी भी पैरामीटर को आप उठाके efficiency का अनलाइस कर सकते हों आ हो कि यह व् keyword पूम हमने उर्क उने कर लिया वन्हें क्यू बाभाव दीवाइड वाइड वाइड 20-2 यह वाव वाला भी क्यू लटे वाइड वाय वाइड ओर स्टमर्टी विर्टो अश्तो हो दोनों क्यों और यह कर लिया हूंने क्यू यह वाला भी कर लिए W net or Q dot S अब हम कर रहे हैं Q dot R divided by Q dot S So the rejection rejection क्या हो रहा है decrease rejection भी क्या हो रहा है decrease और यहां देखो heat supplied भी क्या हो रही है decrease हो रही है क्या आप यहां से predict कर सकते हो कि efficiency पर क्या effect आएगा heat supplied is also decreases heat rejection will be all decreases तो यहां से हम predict नहीं कर पाएंगे कि कौन कितना decrease हो रहा है कौन कितना decrease हो रहा है तो इसलिए मैंने आपको यह वाले फंडे बताएं कि mean temperature of heat addition और mean temperature of heat rejection से आप predict कर सकते हो कि efficiency पर actual effect क्या आने वाला है ठीक है तो यहां से हमें पता चलता है कि because of the regeneration process बिकॉस ओफ डारी जनेरेशन प्रोसेश दा efficiency तो यह एफ आगे ना ABCDF यह था सोरी इस दाएच efficiency will be increases efficiency क्या हो जाएगी आपकी increase हो जाएगी तो यह पैरामेटर से वह आपके examination में पुछे जा सकते हैं which of the following statements are correct regarding the regeneration process in the Brayton cycle regeneration process अगर हम करेंगे बेटन सेंखिल में तो क्या effect हो सकते हैं now come to the point that क्या हमें region करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो region regression करना चाहिए या नहीं करना चाहिए हम पता कैसे लगाएं..? इसका पता लगाने के लिए हम क्या करतЭто regeneration process में pressure ratio को increase करते हैं क्या करते हैं Regeneration process में pressure ratio को increase करते हैं और फिर हम देखते हैं कि आपके compressor के exit पर temperature और आपके turbine के exit पर temperature पर क्या effect आता है अब हम देखने वाले हैं कि Regeneration करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए clear है ना अब हम क्या देखने वाले हैं कि Regeneration करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए प्रॉसेस इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाओ और इसको नीचे ले कर आऊ ठीक है और यहां से थोड़ा साइस कोागे बढ़ाओ फिर इसको साफ कर दो, ऐसे करो, फिर इसको ऐसे लेकर आजो, ठीक है, so this is the regeneration cycle, this is the one, this is the two, this is the two dash, this is the three, four and four dash, clear है, बिलको से clear है, ठीक है, अब देखिए, this is the maximum temperature, ये क्या है आपका, maximum temperature है, so this is the T3, okay, and this one is the minimum temperature, so this is the T1, now I want to increase the pressure ratio, so if you want to increase the pressure ratio, करो increase, क्या problem है, तो हमने pressure ratio को increase किया, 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 कितना करना चाहते हो, maximum तक मतले जाओ, कोई problem नहीं है, लो हमने ये pressure ratio को increase कर दिया, ठीक है, this is the fourth point, तो ये हो जाएगा आपका two double dash, ये हो जाएगा आपका three, same ही है, और उसके बाद ये हो जाएगा आप आपका four double dash, अब देखो, यहां point में आपसे बात करने वाला हूँ, देखो, तो जो आपके, यहां का जो temperature है, as compared to the initial temperature, ये बढ़ गया, clear, आपके जो turbine के exit पर जो temperature है, आपके जो turbine पर जो exit पर जो temperature है, वो क्या हो गया, decrease हो गया, clear है, मतलब T2 की value increase होगी, T4 की value क्या होगी, decrease, होगी, जिसके कारण जो आपका जो regeneration process होता है, वो effectively work नहीं कर पाता है, if we increase the pressure ratio, क्यों, देखो, so what is the maximum temperature difference, so what is the maximum temperature difference, sir this maximum temperature difference is equals to T4 minus of T2, T4 minus of T2, ऐसा है न, अब देखो, अगर T4 decrease होगा, अगर T4 decrease होगा, तो maximum temperature difference will be also decreases, अगर T2 increase हो रहा है, due to the increase in the pressure ratio, obviously again, again क्या होगा, this maximum temperature will be decreases, मतलब, अगर हम regeneration process करते हैं, और उसके साथ हम pressure ratio भी increase कर देते हैं, if we increase the pressure ratio, तो यह जो maximum temperature difference है, वो क्या होगा, decrease, and because of this decrease in the maximum temperature difference, जो waste heat होगी, that is available for the working fluid, वो भी कम हो जाएगी, और जो आपका heat exchanger है, वो effectively work नहीं कर पाएगा, इसलिए हम कभी भी regeneration नहीं करते हैं, in order to increase the efficiency of the cycle, so that's why regeneration will be avoided, तो यह reason आप उसको दे सकते हो, कि यह है reason, इसलिए हम regeneration नहीं करते हैं, तो यह आप ध्यान रखेगा, because of the regeneration, exit temperature of the turbine will be increases, as well as the exit temperature, sorry, exit temperature of the compressor will be increases, and the exit temperature of the turbine will be decreases, and that's why the maximum temperature difference, across the heat exchanger will be decreases, and so the available waste heat energy will be decreases, clear है, so this is the regeneration process, now come to the efficiency of the cycle, if we use the regeneration, अगर हम regeneration करते हैं, तो उस condition में आपकी cycle की efficiency क्या होगी, एक बात में और आपको बता देता हूं साथ ही साथ में, कि जब भी आप numerical solve करते हो, and you calculate the value of the T2 and T4, तो उसकी एक short trick भी है, क्या है, T2 को तो आपको generally उसी formula से find out करना पड़ेगा, with the help of the pressure ratio, लेकिन T4 की value आप कैसे find out कर सकते हो, यह आपका funda है, that is the T1, T3 equals to T2, T4, तो जैसे आप T2 की value calculate करते हो, with the help of this equation, you can calculate the value of the T4, you do not need to use the formula of the RP, आपको RP के formula को use करने की जूरत नहीं पड़ेगी, now come to the efficiency of the cycle, अब हम बात करने वाले हैं, efficiency, ठीक है, now come to the efficiency, what is efficiency, efficiency क्या होता है, regeneration की, it is equals to the net work done divided by heat supplied, it is equals to the net work done divided by heat supplied, so what is net work done, so what is net work done, so net work done is the work done by the turbine, minus work done by the compressor, dot means per unit time, which will be converted into the power, so W dot T equals to M dot C P T3 minus T4, W dot C equals to M dot C P T2 minus T1, the both will remain same during the regeneration process, now come to the heat supplied, Q dot S is equals to, Q dot S हो रहा है आपके, 2 dash और 3 वाले process में, so this is equals to M dot C P T3 minus T2 dash, T3 minus T2 dash, यहां तक प्रोब्लम नहीं सेर्कों प्रोब्लम वाली बात नहीं, बिल्कुल सिंपल चीज़ आईए, अब हम बात करते हैं, ideal regeneration की, किसकी बात करते हैं, ideal regeneration की, क्यों, क्योंकि यहां तो हम assumptions ले रहें, और assumptions हम इसलिए रहें था कि हमारा जो derivation हो सिंपल हो जाए, तो ideal regeneration में क्या होगा, effectiveness of the heat exchanger will be equals to 1, which means the gain in heat, gain of heat, is equals to heat rejection, is equals to heat rejection, what is the gain of the heat, that is equals to T2, dash minus T2, and this value will be equals to what, it is equals to T4 minus T4 dash, it is equals to T4 minus T4 dash, clear है, बिल्कों से clear है, कोई problem वाली बात नहीं है, ठीक है, तो इस concept को समझने के लिए, हम एक diagram draw कर देते हैं, तो कोई problem नहीं है, देखो, this is the diagram of the heat exchanger, तो यहां पर आपका fluid flow हो रहा है, so this is the flowing fluid, this is also the flowing fluid, working fluid, ठीक है, तो यहां पर आपके enter होता है 2 पर, यहां पर आपके निकलता है 2 dash पर, यहां निकलता है 4 पर, और यहां निकलता है 4 dash पर, यह heat को reject करता है, और यह heat को gain करता है, जितना temperature इसका decrease होगा, उतना ही temperature इसका increase हो जाएगा and finally जो यहां के जो temperature होंगे वो आपस में क्या हो जाएगे equal which means for the ideal regeneration process the value of the T2 dash will be equals to T4 किसके equal हो जाएगा T4 मतलब इसका temperature increase होते होते कितना पहुंच जाएगा T4 के equal पहुंच जाएगा तो हम इस T2 dash को किस से replace कर सकते हैं T4 से in case of the ideal regeneration process so this q.s is nothing it is equals to m.cp T3 minus of the T4 यह क्या हो जाएगा T3 minus of the T4 बस हमारे पास यह सभी values हैं और हमें यह वाली values इस formula में क्या करनी है put करनी है तो कर दीजे put कोई problem नहीं है देखे इटा क्या होगा w.net divided by q.s so eta with the regeneration will be equals to w.net which is equals to wt minus wc तो यह दोनों values हैं तो m.cp multiply with T3 minus T4 minus m.cp T2 minus T1 divided by heat supplied that is equals to m.cp इसको हमने change कर दिया है T3 minus T4 में so this is equals to T3 minus of T4 क्या हो जाएगा यह T3 minus of T4 यहाँ तक यह problem नहीं सर कोई problem नहीं है देखे इसको हम और solve करते है m.cp will be cancelled out यह आपस में cancelled out so this will be equals to 1 minus T2 minus T1 in bracket divide by T3 minus T4 T3 minus T4 यहाँ तक यह problem नहीं सर अब common लेने वाले चीज़ आती है common क्या लें सर यहाँ पर इस equation को हमें थोड़ा सा और simplify करना है तो common हमें वो चीज़ लेनी है जो constant रहती है that is the T1 and the T3 हम किसको common लेंगे constant को common लेंगे तो देखे यह क्या होता है this value will be equals to 1 minus 1 minus यहाँ से उपर से मैं common ले रहा हूँ T1 और नीचे से मैं common ले रहा हूँ T3 तो bracket में क्या बचेगा देखो bracket में बचेगा T2 divided by T1 minus 1 और यहाँ क्या बचेगा 1 minus T4 divided by T3 यहाँ तक कोई संदे बिलकुल सर कोई संदे नहीं है अब T2 divided by T1 को आप common ले सकते हो बिलकुल सर ले सकते हैं 1 minus T1 divided by T3 इसको अलग रहने दीजिए उपर से मैं common लेता हूँ T2 divided by T1 तो जब मैंने उपर से common ले लिया T2 divided by T1 तो यहाँ क्या बचेगा देखो यहाँ बचेगा 1 यहाँ बचेगा T1 divided by T2 यहाँ क्या बचेगा 1 minus T4 divided by T3 clear है बिलकुल सर clear है यही फंडा यूज मिलो हमें किसकी value चाहिए T1 divided by T2 so T1 divided by T2 will be equals to what T4 divided by T3 T4 divided by T3 दोनों में से minus 1 कर दो yellow minus 1 equals to minus 1 या फिर 1 में से minus कर दो तो भी कोई problem नहीं वही चीज जाएगी 1 minus equals to 1 minus अब आप यहाँ से देख रहे होगे 1 minus T1 divided by T2 1 minus T1 divided by T2 will be equals to 1 minus T4 divided by T3 1 minus T4 divided by T3 simplify बिलकुल जेखो इस विलकुल जेखो इस विलकुल दो इस विलकुल दो इस ती 1 so T1 is the T minimum what is T3 so T3 is the T maximum T3 is what T3 is the T maximum यह तो आपस में cancelled out हो ही गए T2 divided by T1 is the क्या होता यह pressure ratio raise to power gamma minus 1 divided by gamma तो यह क्या हो जाएगा rp उपर आजाएगा ध्यान रखना gamma minus 1 divided by gamma so this is the value of the ideal efficiency of the regeneration process this is the value of the ideal efficiency of the regeneration process तो यह formula आपको याद अखना है सिरफ यही formula आपको याद अखना है इसने जितनी हीट जेट की उतनी की उतनी ही हीट इसने गेन कर ली and because of that इस working fluid के temperature में जितना change आएगा उतना ही इस working fluid के temperature में change आएगा मैं temperature change की बात कर रहा हूं मतलब इसका जितना temperature increase होगा उतना ही magnitude में इसका temperature decrease होगा so this is the case of the ideal regeneration process और इसका efficiency का formula आपको याद अखना है that is 1 minus T minimum divided by T maximum है ना 1 minus T minimum divided by T maximum और इस condition में RP उपर आजाएगा और RP के power में क्या हैगा जल्दी से बता हो RP के power में क्या हैगा gamma minus 1 divided by gamma और अगर gamma की value 1.4 हो अगर gamma की value 1.4 हो in that case gamma minus 1 divided by gamma क्या होता है 0.2857 क्या होता है 0.2857 तो यहाँ पर regeneration का concept clear होने के बाद अब हम एक numerical question को deal करते हैं so guys this is the question based on the isentropic efficiency of the compressor and the turbine and this question it is asking the value of the power generation क्या पावर कितनी produce करो that is the w.net ठीक है तो question को पड़ी है question क्या है a gas turbine has a pressure ratio of the 10 so we will write also data given in this question so the pressure ratio is given in the question is equals to 10 so value of the RP is 10 and the maximum temperature of the cycle that is the T3 is equals to 700 degree Celsius which means it is 973 Kelvin the isentropic efficiency of the turbine so isentropic efficiency of the turbine is 0.85 and the isentropic efficiency of the compressor is 0.82 so this is the value of the NC and the NT calculate the power output of an electric generator which is coupled to the turbine when air enter into the system at the 15 degree Celsius at rate of the 15 kg per second तो अब आपको क्या गिवन है question में question में आपको गिवन है T1 का वेल्यू सबढ़ इसक्वार वेल्यू है तो इसक्वार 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 चार्च आपको एक गलती करने वाले और वो गलती में बताते हों एक यह CP की value है एक यहां पर CP की value है और यहां पर gamma की value है और यहां पर gamma की value है तो compression process के लिए compressor में अलग values है और expansion process के लिए turbine के लिए अलग value है तो यहां पर गलती हो सकती थी तो I hope किसी ने भी गलती नहीं की होगी क्योंकि मैंने specially mention कर रखा है कि compression के लिए अलग value है expansion के लिए अलग value है now come to the T2 value हमें T2 की value की सबसे पहले calculate करना है तो यहां से आपको पता भी चल जाएगा एक question मैं ने आपको पहले दिया था जिसमें मैंने आपको efficiency consider करने के लिए कहा था तो यहां से भी आपको पता चल जाएगा कि actual temperature हम कैसे calculate करते हैं so this T2 is equals to T1 multiply with RP raise to power gamma minus 1 divided by gamma तो बस हमें यहां पर values put करनी है और question को solve करना है so this T1 is equals to what यह T1 किसके equal है so this T1 is equals to 288 Kelvin तो Kelvin हटाओ RP is the pressure ratio 10 raise to power gamma minus 1 divided by gamma अब gamma कौन साने gamma हम लेंगे compression वाला so that is 1.4 तो यह हुजएगा पर 0.2857 क्या हुजएगा 0.2857 and if you solve this you will get the value of the T2 you will get the value of the T2 is equals to 556 point something 556.02 Kelvin so this is the value of the T2 किसका value है T2 का value है and with the help of the formula of the isentropic efficiency of the compressor we can calculate the value of the T2 dash to T2 dash क्या होगा देखिए so this T2 dash will be equals to it is equals to T2 minus T1 T2 minus T1 that is the ideal temperature is divided by isentropic efficiency of the compressor isentropic efficiency of the compressor plus T1 so plus T1 so what is T2 dash it is equals to T2 that is the 556.02 minus of T1 that is the 288 divided by eta of C that is equals to 0.82 0.82 plus T1 and the value of the T1 is equals to 288 from here you will get the value of the T2 dash equals to 614.85 Kelvin so this is the value of the T2 dash which will be considered for the calculation of the compression work now come to the value of the T4 so what is T4 T4 is equals to T3 divided by RP that is the pressure ratio raise to power gamma minus 1 divided by gamma तो यहां ध्यान रखिएगा expansion process है तो expansion process के लिए gamma की value दूसरी है केल्विए तो पूत रखिए तो यहां वेल्यू पुतर को 973 divided by RP is the 10 raise to power 1.33 so it is 1.33 minus 1 divided by 1.33 यह की पावर में तो यह 10 की पावर में तो यह 10 पावर में है तो यह 10 की पावर में है 549.531 Kelvin, so this is the value of the T4, from this T4 value you will get the value of the T4 dash by considering the isentropic efficiency of the turbine, so with the help of T4 calculate the value of the T4 dash which will be equals to T3 minus eta of turbine, okay, multiply with the T3 minus T4, so this T4 dash will be equals to what T3, what is the T3, 973 Kelvin minus eta of turbine, turbine is 0.85, 0.85 multiply with 973 minus 549.531 Kelvin, so from here you will get the value of the T4 dash which will be equals to 612.98 Kelvin approximately, okay, so calculation of day, this is the value of the T2 dash and this is the value of the T4 dash which will be used in the calculation of the WT and WC, so remaining theme I am going to rub, so this is the value of T3, T4, T4 dash and T2 dash and T2 dash and what will be of the T4 dash will be equals to 612, 612.98 Kelvin, 612.98 Kelvin, 612.98 Kelvin, तो यह values आप use करके जल्दी से हैं, find out कीजिए कि आपका जो W.net है, उसकी value क्या होगी, so it is the 98 Kelvin, clear है, बिल्कुल clear है, अब हमें चाहिए W.net, हमें W.net की value को calculate करना है, तो W.net क्या होगा, so W.net will be equals to W.T minus W.C, तो M.C P, M.C P for the turbine या फिर expansion ले लिजे, expansion multiply with T3, T3 minus T4 dash minus of M.C P compression के लिए ले लिजे, so it is T2 dash minus T1, बस values put करना है, M. क्या है आपको question में given है 15 kg per second, so it is common 15 kg per second CPE, so CPE is given in the question is 1.33, so it is 1.33 multiply with T3, that is the 973 minus T4 dash, that is the 612.98 minus of CPC, so what is CPC, for compression it is equals to 1.4 multiply with T2 dash, that is equal to 614, 614.85 minus of उसके बाद आपको T1 का value चे, that is the 288, so 288, and from here you will get the value of the W dot net, W dot net is equals to 1067.06 kW, so this is the value of the W dot net, kW per second, Joule per second, so this is the answer of the question which is based on the isentropic efficiency of the compressor and the turbine. Now come to the next topic of the modification in Brayton cycle, that is the intercooling, अभी तो हमने क्या किया था, regeneration, now we will do the intercooling, intercooling का मतलब है, मतलब थंडा करना, cool cool, intercooling मतलब बीच में ही थंडा कर देना, तो जो compression होता है, उसको जो हम work input provide करते हैं, it is the function of the inlet temperature, कि मतलब inlet temperature जितना कम होगा, compressor को provide किये जाना वाला work, वो भी क्या होगा, कम होगा, so that's why we are adopting the intercooling process for the higher compression ratios, तो अगर हमें बहुत ज़्यादा compression करना है, तो एक ही compression में हम ना करते हुए, हम उसे दो separate compressors में compression करेंगे, ठीक है, एक ही साथ ज़्यादा compression ratio achieve नहीं करेंगे, उसको अलग-अलग compression में हम करने वाले हैं, और अलग-अलग compression में करने के लिए, दो compressors के बीच में हम क्या करेंगे, एक intercooler लगा देंगे, और intercooler लगाने से क्या होगा, जो हम compressor को work provide कर रहे हैं, उसकी value में क्या हो जाएगी, कम ही आ जाएगी, तो जो work input होगा, that will be reduced, because of the intercooling process, now write down the next point, और next point क्या है आपका, वो है intercooling, तो हम करने वाले हैं, intercooling, क्या करने वाले हैं, intercooling, तो intercooling कैसे करेंगे, intercooling हम करेंगे, दो compressors के बीच में, किसके बीच में हैं, दो compressors के बीच में, पहले होगा आपका low pressure compressor, और उसके बाद होगा आपका high pressure compressor, तो पहले component देखते हैं, components क्या क्या होते हैं, फिर आपको उसे पता सलेगा, so this is your first compressor, तो यह हैं आपका low pressure compressor, ठीक है, यहाँ पर आपका one number पर enter हो रहा है, two number पर exit हो रहा है, और उसके बाद है यहाँ पर intercooler, so this is the intercooler first, यह क्या है आपका intercooler, यह क्या है आपका intercooler और इसको में नाम दे रहा हूं आपका suppose IC1, so this is the IC1, intercooler के बाद आपका एक और compressor होगा, तो उस compressor में भी हम क्या करेंगे, compression करेंगे and that compressor is the high pressure compressor, so this is the high pressure compressor, high pressure compressor में enter होने के बाद, वो आपका high pressure में convert हो जाएगा और वो एकजिट होने के बाद, वो जाएगा आपके combustion chamber में जिसे हम heat exchanger भी कह सकते हैं, so this is the heat exchanger, so this is the heat exchanger clear है बिल्कुल सर clear है heat exchanger के बाद आपका वो जाता है turbine में किसमें जाता है turbine में जहां पर उसका क्या होता isentropic expansion turbine में क्या होता है isentropic expansion so this is the turbine तो यह है आपका turbine turbine में होगा आपके isentropic expansion high pressurized और high temperature working fluid का so this is the turbine turbine के बाद उस working fluid को वापिस use करने के लिए हम उसे भेज़ देते हैं आपके एक और intercooler में so this is the intercooler number 2 IC2 IC2 के बाद हम same working fluid को वापिस compressor के अंदर भेज़ देते हैं for the further operation उसी operation को वापिस carry out करने के लिए ठीक है तो I hope आपको सारे component clear होगे होंगे आप में marking कर देता हूँ so this is the 2 और उसके बाद है आपके ये वाला part 3 उसके बाद है ये वाला part 4 उसके बाद है ये वाला part आपके 5 इसके बाद part है ये 6 और इसके बाद क्या है ये 1 so 1, 2, 2 से 3, 3 से 4 और उसके बाद क्या होगा 4 से 5 होगा और फिर 5 से 6 होगा और 6 से वापिस क्या होगा बन होगा So this is the intercooling process in your ideal Brayton cycle यह क्या हो जाएगा आपका ideal Brayton cycle हो जाएगा अब अगर हम इसका diagram देखते हैं तो सबसे पहले हम अगर इसका diagram देखेंगे तब ही हमें समझ जाएगा कि एक्चुल में हो क्या रहा है देखो So this is your diagram पहले हम देखते हैं TS diagram को किस diagram को TS diagram को जब हम TS diagram को देखते हैं तो पहली चीज़ मन में यह question आना चाहिए कि why we are providing the intercooler suppose आपको 1 bar pressure से 40 bar pressure तक जाना है कितना जाना है 40 bar pressure तक जाना है तो इस condition में आप क्या करोगे 40 मतलों आप ले लिजे 1 bar से आप जा रहे हो 4 and 16 bar तक जा रहे हो suppose you are going to the 16 bar pressure and you are using the compression of the pressure ratio of 4 so आपका pressure ratio क्या है 4 है तो आप क्या करेंगे direct 1 से 16 नहीं जाएंगे आप जाएंगे पहले 1 से 4 4 से 16 आप क्या जाएंगे पहले 1 से 4 और फिर 4 से क्या जाएंगे 16 जाएंगे इस condition में क्या होगा देखिए अगर आप direct 1 से 16 जाते हो और आप work calculate करते हो compressor को जो दिया है और आप अगर इस तरीके से जाते हो और work calculate करते हो जो compressor को दिया है तो इस condition में जो आप इस different different stages में जा रहे हो उसमें work required as compared to the single stage क्या होगा कम होगा तो intercooling करने से work input to the compressor decrease हो जाता है और यह कैसे decrease होता है जब हम PVTS diagram बनाएंगे तब वह चीज आपको अच्छे तरीके से समझाएगी और मैं आपको शो करूंगा कि कौन सा area decrease हो रहा है कौन सा work input decrease हो रहा है तो पहले 1 से 2 की बात करते हैं ठीक है intercooler क्या होता है heat exchanger तो होता है तो दिस इस दा 122 तो दिस इस वन दिस दा टू तो दिस इस अप्रेशर लाइन इस अगे प्रेशर लाइन ठीक है वन से टू के बाद वो किसमें जाता है intercooler में तो intercooler में जाएगा constant pressure पर heat का rejection होगा और उसका temperature decrease हो जाएगा और आप वापिस कहां पहुंच जाओगे initial temperature पर ही clear है so this is the constant pressure heat rejection process in your intercooler उसके बाद हम क्या जाएंगे वापिस जाएंगे so this is the two हम पहुंच जाएंगे three number process पर उसके बाद हम वापिस pressure को increase करेंगे हम पहुंच जाएंगे यहां पर this is the point number four so this is the point number four जहां तक कोई problem नहीं है तो थ्री से four so this is the three to four in the high pressure compression so this is the one this is the two उसके बाद देखिए उसके बाद हम जा रहे हीट exchanger में जहां पर हम combustion chamber की तरह हीट को add करेंगे add the constant pressure to the working fluid so the temperature will be increased temperature क्या हो जाएगा increase हो जाएगा अब देखो यहां पर अब हम पहुंच जाएंगे four के बाद क्या रहा है देखो five आ रहा है so this is the five process five number state of the working fluid उसके बाद क्या रहा है turbine में turbine में क्या होगा isentropic expansion so this is the six तो इस तरीके से हम जाएंगे one से two फिर two से three फिर three से four फिर four से five फिर five से six अब देखो क्या क्या हो रहा है यहां देखो so low pressure compressor में हम वर्क इन्पूट प्रोवाइट कर रहे हैं WC1 WC1 so what is this one two two process so one two two process में हो रहा है आपका WC1 क्या हो रहा है WC1 यहां नहीं लिखना so this is the WC1 उसके बाद intercooler में क्या हो रहा है intercooler में हो रहा है heat का rejection intercooler में क्या हो रहा है heat का rejection that is the qr1 ले लो इसको कोई problem नहीं है intercooler में क्या हो रहा है heat का rejection तो heat आ रही है system से बाहर that is the qr1 उसके बाद बापिस हम high pressure compression में जा रहे हैं high pressure compression में क्या हो रहा है यहां पर भी isentropic compression हो रहा है और यहां हम work दे रहे हैं WC2 क्या दे रहे हैं WC2 so this is the 3 to 4 process जिसमें isentropic compression हो रहा है जहां हम दे रहे हैं WC2 क्या दे रहे है WC2 उसके बाद हम heat exchanger में जा रहे हैं heat exchanger में जाने के बाद हम heat की supply कर रहे हैं at the constant pressure so this is the q.s सबके उपर dot है सबके उपर dot है ठीक है dot consider कर ले ना per unit time so all are having the per unit time तो four से five process में in your heat exchanger क्या हो रहा है heat की supply हो रही है so this is the q.s यह क्या हो जाएगे आपकी q.s हो जाएगा उसके बाद five to six में five to six में हम turbine में so this is the five five to six में किस में turbine में मैं तो तरबाइन में हमें मिलेगा work output so this is the w t w dot t तो तरबाइन में क्या मिलेगा w dot t so this is the w dot t his ऐडीर प्रेशियर यहां पर भी heat rejection to the environment before entering into the low pressure compressor at the constant pressure so this is the qr2 so यहां पर हो रहा है आपके qr.2 हो रहा है clear है बिल्कु से clear है कोई problem आई बात नहीं है अब मैं इसका pv diagram बनाता हूं तो यह diagram आप अपने सामने रखिएगा और उसके reference से देखिएगा कि pv diagram में क्या हो रहा है clear है बिल्कु से clear है ठीक है अब देखिए हम बनाते हैं पीवी diagram तो pressure और volume diagram का जो relation है मैंने आपको पहले ही बता दिया था किस में slope positive होता है किस में slope negative होता है now come to the pv diagram यह क्या है आपका pv diagram अब मैं modification में पहली बार pv diagram बनाने वाला हूं generation में मैंने कोई भी pv diagram नहीं बनायता तो कोई दिक्कत नहीं है बन से टू का pressure देखो तो मैं यहाँ पर तीन pressure line ड्रो कर देता हूं so this is the first this is the second and this is the third so this is the pressure p1 this is the pressure p2 and this is the pressure p3 यह क्या हो जाएगा आपका pressure p3 not p1 okay pressure p2 p2 and p3 are the same तो यह हो जाएगा आपका p4 यह क्या हो जाएगा आपका p4 हो जाएगा p4 and p5 अब देखो एक तीन pressure line ड्रो कर लेना बन जाएगा तो कहीं भी one number point ले लो मैं यहाँ पर ले ले ता हूं one number point volume बहुत जादा है हमें उसका compression करना है so this is the one two two isentropic compression यह क्या हो जाएगा one two two isentropic compression one two two isentropic compression होने के बाद constant pressure per heat का rejection होगा so this is the constant pressure heat rejection process यह क्या हो जाएगा constant pressure heat rejection process so this is the point number three यह क्या हो जाएगा point number three two two three हो गया अब three to four क्या है isentropic compression again isentropic compression so the pressure will be increases the volume will be decreases so this is the 324 यह क्या हो जाएगा 324 P2 will be equals to P3 P2 will be equals to what P3 फिर 4 से 5 में क्या होगा 4 से 5 में क्या होगा जल्दी से बताओ 4 से 5 में constant pressure heat addition 4 से 5 में क्या होगा constant pressure heat addition तो हम यहां पर 4 से 5 में क्या होगा constant pressure heat addition so this is the point number 5 constant pressure heat addition 5 से 6 में क्या होगा 5 से 6 में होगा isentropic expansion so this is the 5 to 6 isentropic expansion so this is the 6 number point और फिर वापी 6 से 1 क्या हो जाएगा 6 से 1 क्या होगा 6 से 1 हो जाएगा constant pressure heat rejection 67 क्या होगा constant pressure heat rejection तो आपको यह diagram बनाना आ चुका होगा clear है बिलको सर clear है कोई problem वाली बात नहीं हमने यहाँ पर compressor के work input को क्या किया है reduce किया है compressor के work input को reduce करने से क्या होगा देखिए w.net क्या होता है w.net network then क्या होता है w.t minus w.c अगर आपका compression का work input decrease हो रहा है then the network will be increases कहीं आपको show हो रहा है कि work done बढ़ गया कहीं हो रहा है क्या show देखो अगर हम intercooling नहीं करते तो 1 से सीधा पहुंचते हम यहाँ पर ऐसे 1 से हम सीधा पहुंचते हैं यहाँ पर यहाँ पहुंचते हैं so this will be the two dash अगर हम intercooling नहीं करते तो 1 से सीधा चले जाते हैं two dash हमने intercooling की है जिसके करन हम पहले two से three आ रहे हैं फिर three से four जा रहे है that's why हमें ज्यादा एरिया मिल रहा है that's why में क्या मिल रहा है ज्यादा एरिया मिल रहा है और यह ज्यादा एरिया ही क्या है network interaction यह ज्यादा area ही क्या है network interaction में होने वाला increment यह ज्यादा area ही क्या है आपके network में कितनी व्रदी हुई है कितना increment हुआ है This is the increased area अगर हम वापीस ध्यान से सुन लो अगर हम intercooling नहीं करते तो हम इस रस्ते से जाते हम intercooling कर रहे है इसलिए हम थोड़ा आइदर खिसके because of the intercooling at the constant pressure and after that we will do the compression and because of that the area of the PV diagram will be increases and it will show the increase in the net work done by the system इस cycle में net work done में जो increase हो रहा है यह आपके PV diagram में जो increase हो रहा है उसके द्वारा show हो रहा है तो I hope यहाँ पर आपको intercooling का यह जो concept है यह clear हो चुका होगा ठीक है बिल्कुल सही है कोई problem वाली बात महीं है यहाँ पर compression work decrease हो जाता है net work increase हो जाता है लेकिन देखिए यहाँ पर यहाँ पर heat supply increase हो जाती है यहाँ पर heat के supply क्या हो जाती है increase क्यों हो जाती है जल्दी से बताओ graph में देखो और जल्दी से मुझे बताओ कि heat की सप्लाइ Chiute क्यों होती है जब तक में अपर ऐप करता हूं behold कि अगर में अगर मैं अघर में वहीं मैं सही बता रहो अगर मैं आपका इंक्रोडिक नहीं करता तो ऐसे जाता जाता है या नहीं जाता बिल्कुल आइसेंटरॉपी कंप्रेशन करते था यहां पहुंच जाता तू डैश और आप हीट करते कि इतनी सी करते की नहीं करते है क्योंकि मैंने इंट्र कॉलिंग किये तो मुझे heat supply करने पढ़ रही है इतनी सारी अगर मैं intercooling नहीं करता तो ये सीधा मैं यहां पहुंचता और सीधा पहुंचने के कारण यहां से यहां तक heat की क्या होती supply होती लेकिन अब क्या हो रहा है अब मैं यहां पहुंच रहा हूँ पहले तो उपर गया थोड़ा सा फिर नीचे उत्रा फिर थोड़ा से उपर गया अब मैं नीचे पहुंच रहा हूँ अब यहां से यहां पर heat के supply करने पड़ रही है तो पहले तो करने पड़ रही थी इतनी थी अब Intercooling के कारण करने पड़ रही है इतनी तो इसके कारण क्या हो रहा है hit supplied भी increase हो रही है तो आप यहां लेको heat supplied will be also increased क्या heat rejection पर effect आ रहा है बिलकुल सब अगर मैं intercooling नहीं करता तो मुझे इतनी heat reject करनी पड़ती so this is the amount will be heat rejected without intercooling लेकिन अब क्या हो रहा है intercooling करने के कारण intercooler में भी heat reject करनी पड़ रही है दो जगें heat reject हो रही है so this is the q.r1 this is the q.r2 तो जो heat rejection है वो भी क्या हो रहा है increase so heat rejection is also increases heat rejection भी क्या हो रहा है increase हो रहा है now come to the mean temperature of the heat addition and mean temperature of the heat rejection तो यह देखो this is the minimum this is the maximum यह आपका mean temperature so this is the minimum this is the maximum यह आपका mean temperature so this is with intercooling यह ना intercooling इसका बीच वाला और this without intercooling तो mean temperature of heat addition क्या हो रहा है जल्दी बताओ mean temperature of the heat addition decrease mean temperature of heat addition will be decreases mean temperature of the heat addition will be decreases और अगर यह decrease हो गया तो उस condition में क्या होगा हम यह predict नहीं कर पाएंगे कि efficiency increase हो रही है या decrease क्योंकि ऐसा ही कुछ effect आपको मिलने वाला है mean temperature of the heat rejection में क्या मिलने वाला है mean temperature of the heat rejection इन दोनों का mean निकालो इन दोनों का mean निकालो फिर बापिस mean निकालो तो आपका जो mean temperature of the heat rejection है it will be also जल्दी से बताओ mean temperature of the heat rejection it will be also decreases addition भी decreases और आपका जो rejection है यह भी decreases तो आप कैसे predict करोगे देखो इटा क्या होता है it will be equals to w.net divide by q.s w.net q.s यह भी increase यह भी increase दोनों कितना कितना increase पता नहीं लगा सकते it क्या होता है 1 minus mean temperature of the heat rejection mean temperature of the heat addition दोनों decrease पता नहीं लगा सकते it क्या होता है अब कोई पता लगा सकते तो मुझे बताना की कैसे पता लगा सकते है 1 minus q.s वाला यह लेते है q.r divided by q.s दोनों increase कैसे पता लगा होगे हम इन तीनों से पता नहीं लगा सकते है कि intercooling के कारण आपकी जो efficiency वो increase होगी या decrease तो फिर हम क्या करें हम करते है practical हम क्या करते है practical हम power plant में जाते हैं कहां जाते है power plant मे जाने के बाद हम practical करते हैं और देखते हैं कि intercooling से efficiency increase होती है या feed decrease होती है तो जैसे हम power plant में गए intercooling वाला हमने power plant डाला और जैसे हमने उस पर work करने लगे तो हमने यह देखा कि intercooling के कारण efficiency decrease होती है theoretically पता नहीं लगा सकते हैं इसलिए मैं क्या करना पड़ेगा practical तो यहा देखो concept है intercooling intercooling करने से क्या होता है कुछ नहीं होता intercooling करने से w.net increase होता है but efficiency का कैसे पता लगाएं efficiency का पता लगाने के लिए हमने किया practical और practical करने से हमने यह पाया यह हमने पाया यह हमने observe कि because of this intercooling efficiency of the cycle will be decreases आपके cycle के जो efficiency होती हो क्या हो जाती है decrease हो जाती है now come to the next point that that is the W net that is the W net divided by mass flow rate यह क्या देगा आपको यह देगा आपको W dot net यह क्या देगा आपको W dot net देगा यहां तक कोई problem नहीं से कोई problem वाली बात नहीं है तो जब भी आप intercooling process करते हो जब भी आप intercooling process करते हो जो आपको mass flow rate जो required होता है it will be decreased the mass flow rate required होता है it will be decreased and because of that W dot net will be increased मतलब आपके plant का size क्या हो जाता है reduce हो जाता है ध्यांदे सुनना जब भी हम intercooling करते हैं तो जो mass flow rate required होता है यह जो mass flow rate है that will be in the kg per second it will be decreased it will be in the kg per second तो ये किस में आएगा बताओ ये किस में आएगा जलंदी से बताओ डबलू डॉट नेट यह होगा आपका जूल पर केजी ठीक है तो केजी से केजी कैंसिल आउट तो जूल पर सेंगेंड इट विल बी किलो वाट तो मतलब इंटर कूलिंग का यूज करने से जो आपका अब बाइस प्रण बाइस प्रण बीडियूस और यह आपके क्या होते हैं इंटर कोलिंग के एफेक्ट होते तो यह चीज आप यहां पर याद अखने पड़ेगी इस क्लास को मैं यही पर होल्ड करता हूं फिर मिलेंगा मद नेक्स क्लास में तब तक के लिए बाबाए टेक बेस्ट आफ लग झाल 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 झाल